Welcome to our channel Tech Mechanical and Electrical. Nuclear Power Corporation of India Limited NPCIL का अलग अलग यूनिट का तरफ से रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन आया था, जैसे NPCIL Kakrapar, NPCIL Narora, NPCIL Tarapur. तो अब NPCIL Tarapur का अपडेट आया है। तो इसका एडवर्टाइज नंबर था T M S slash H R M slash zero one slash two zero two three, जिसमें पैरामेडिकल स्टाइपेंडेड यानी कैटेगरी वन और कैटेगरी टू पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट आया था। तो इसमें देखिए नर्स ए पोस्ट के लिए 26 पोस्ट था, साइंटिफिक असिस्टेंट बी के लिए तीन पोस्ट था, फार्मासिस्ट बी के लिए चार, एस टी डेंटल टेक्नीशियन के लिए एक, टेक्नीशियन सी के लिए एक सीट है, stipend training technician category two plant operator के लिए, fitter turner electrician welder refrigeration and air conditioning mechanic, instrument mechanic, machinist, wireman, electronics mechanic, information and common technician, system maintenance, carpenter, plumber, mason, इन सभी ट्रेड के लिए देखिए जो आपका कैटेगरी टू पोस्ट है, टोटल 158 पोस्ट आप लोगों के लिए आया था। और एनपीसीआईएल के लिए काफ़ी अच्छा बात है, मतलब एनपीसीआईएल का तरफ से काफ़ी अच्छा रिक्रूटमेंट आईटीआई पास स्टूडेंट के लिए आया है और इसका एग्जामिनेशन का अपडेट निकल के आ रहा है। इससे पहले आप लोगों को एक अपडेट दिया गया था कितना फॉर्म इसमें सबमिट हुआ है, और फिर से और एक अपडेट आ गया। सबसे पहले मैं एक बार दिखा देना चाहता हूं कि कैटेगरी वाइज आप लोगों का कितना फॉर्म फिलअप हुआ है, क्योंकि इसका नोटिफिकेशन मैंने पहले नहीं दिया और आज का डेट में भी एक अपडेट आ रहा है। तो इससे आपको पता चलता है कि एग्जामिनेशन डेट आप लोगों का बहुत क्लोज है, बहुत जल्दी डिक्लेयर होने वाला। आप देखिए category wise application submit submitted, scientific assistant B pathology lab technician के लिए टोटल आप देख लीजिए एक बार आप लोगों का जो भी पोस्ट है। मैं फीटर का बात कर देता हूं। फीटर में देखिए आप, फीटर में total number of post, total form submit हुआ 5723। इसमें जनरल में फॉर्म सबमिट हुआ है 400, ओनली 400, ओबीसी में 3338, एससी में बारह सौ बावन, एसटी में 495, ईडब्ल्यूएस में अब देखिए 238 और टोटल फॉर्म सबमिट हुआ 5223। इसका बाद इलेक्ट्रीशियन का भी देखिए टोटल फॉर्म हुआ छह हज़ार चार सौ पचासी, मशीनिस्ट में टोटल आठ हज़ार सॉरी ओनली आठ आठ सौ अट्ठासी पोस्ट है। इसका बाद देखिए इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए बारह सौ सोलह पोस्ट टोटल फॉर्म फिलअप हुआ है। तो आप इसमें टोटल एक बार देख लीजिए मैसन ट्रेड टोटल कितना फॉर्म फिलअप हुआ है। तो जितना भी पोस्ट है टोटल तीस हज़ार पाँच सौ उनचालीस फॉर्म इसमें फिल हुआ है। तो इससे आप लोग देख लीजिए, आपका स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए, जिसको अपडेट नहीं मिला था आप देख लीजिए। जो अपडेट आप लोगों के लिए आया है वो मैं अभी दिखाता हूँ कि नया अपडेट क्या आ रहा है। इसमें देखिए फिर से आज का डेट में एक नोटिफिकेशन आया है, तो इसको डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड करके मैं आपको दिखाता हूँ एक्चुअली अपडेट आप लोग का क्या आया है। इसमें आपको कोरिंडम में आपको जो दिया है कि जो आपका रिक्रूटमेंट में है, तो रिक्रूटमेंट का जो 12 नंबर आपका नोटिस था, सर 12 नहीं, पॉइंट नंबर 10 जो था उसमें सिलेक्शन प्रोसेस में एक गलती था, उसको फिर से सुधारा गया है। उसमें आपको ब-, बताया गया था कि आपका प्रिलिमिनरी टेस्ट होगा मॉर्निंग सेशन में और आपका एडवांस टेस्ट होगा आफ्टरनून या इवनिंग सेशन में। तो ये आप लोग का ऐसा मेंशन किया गया था कि सभी स्टूडेंट एलिजिबल होगा प्रिलिमिनरी और एडवांस एग्जाम देने के लिए, ऐसा आप लोग को बताया गया था। तो वो मतलब क्लियरली लिखा नहीं था कि जो प्रिलिमिनरी एग्जाम में पास हो पाएगा उसी का एग्जामिनेशन स्टेज 2 में स्टेज 2 दे पाएगा, वो स्टेज 2 दे पाएगा। ठीक है, तो इसमें देखिए फिर से लिख दिया है stage 1 preliminary test and stage 2 advance test will be conducted in a single day, एक ही दिन पर होगा। 30 मिनट ब्रेक्स इन बिटवीन, दोनों का बीच में 30 मिनट का अंतर होगा। During this break candidate will not allowed to go outside the examination centre. Examination मतलब ये प्रोसेस चलता टाइम जो 30 मिनट आपका ब्रेक मिलेगा तो वो आप एग्जामिनेशन सेंटर से बाहर नहीं निकाल सकते हैं। और answer sheet of the stage 2 examination will be considered for evaluation only. जो आपका आंसर शीट होगा ओ एम आर सीट में एग्जामिनेशन होगा वही आपका इवैल्यूएशन सीट हो जाएगा। तो जो एग्जामिनेशन में पास होगा उसी का देखिए accordingly stage 2 examination will be conducted for all the candidate who appear for stage 2 examination. तो इसमें आपको यही बताया जा रहा है कि will be conducted for all candidate, इसमें एक्चुअली एलिजिबल होगा एग्जाम को देने के लिए। जो आपका स्टेज 2 होगा ऑल कैंडिडेट इसमें एलिजिबल होगा स्टेज 2 को भी देने के लिए। बाद में तो डिसाइड होगा जिसका प्रिलिमिनरी क्लियर होगा उसका स्टेज 2 का पेपर दिखा जाएगा, और जो स्टेज 2 में फेल हो, स्टेज 1 में फेल हो जाएगा उसका स्टेज 2 का पेपर शो नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो यही आपको क्लियरली इसमें मेंशन किया गया। जैसे आपको मॉर्निंग और इवनिंग सेशन का बात किया गया था, इसमें जस्ट आपको बताया जा रहा है 30 मिनट का गैप रहेगा, दोनों पेपर 30 मिनट का गैप में आपका हो जाएगा, दोनों पेपर सभी कैंडिडेट दे पाएगा। तो बाद में आपका पत-, म-, वो लोग देखेगा कि फा-, प्रिलिमिनरी में कौन पास हो रहा है कौन नहीं पास हो रहा है, उसका हिसाब से वो स्टेज 2 का पेपर को चेक करेगा। तो इससे देखिए एक एक अपडेट धीरे धीरे आ रहा है, मतलब इसका एग्जामिनेशन डेट भी बहुत जल्दी आप लोगों का होने वाला है। तो मैक्सिमम आप लोगों को 1 से 1.5 महीने ही टाइम मिलेगा। तो जो स्टूडेंट एनपीसीआईएल के लिए तैयारी कर रहे हैं, आप लोग का BARC का एग्जामिनेशन भी होने वाला है, जैसे मैंने नोटिस आप लोगों को, आप लोगों को दिया हूँ। तो BARC का भी एग्जामिनेशन 1 से 1.5 महीना मैक्सिमम आपको टाइम लगेगा, आप लोग का हो जाएगा। और BARC और एनपीसीआईएल का एग्जाम प्रोसेस सेम होता है, स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3 सेम होता है। अगर आप स्टेज 1 के लिए तैयारी कर रहे हैं, अगर आप स्टेज 1 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो इसके लिए आपको 50 मॉक टेस्ट सीरीज आपको मिलेगा मेरा वेबसाइट पर। अगर आप स्टेज 2 के लिए भी तैयारी कर रहे हैं तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड है, डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड के लिए इसमें आपको स्टेज टू के लिए भी मॉक टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, क्योंकि बहुत सारा स्टूडेंट ढूंढता है कि सर मॉक टेस्ट सीरीज कहाँ पे मिलेगा, तो आपको मिल जाएगा अगर आप B R C N P C L की तैयारी कर रहे हैं। इलेक्ट्रीशियन का थर्टी टेस्ट मिलेगा, एन पी सी एल का अगर वेल्डर के लिए बी आर सी या एन पी सी एल का वेल्डर के लिए आप अप्लाई किए तो आप इसको भी देख सकते हैं, इसमें थर्टी टेस्ट मिलेगा। बी आर सी एन पी सी एल के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के लिए इसमें देखिए थर्टी सेट आपको मिलेगा, एक एक सेट में पचास क्वेश्चन रहेगा। इसका बाद टर्नर मशीनिस्ट के लिए अलग से इस बार टेस्ट सीरीज मिलेगा, इसमें आपको थर्टी टेस्ट सीरीज मिलेगा। और फिटर के लिए भी आप देखिए थर्टी टेस्ट सीरीज आपको मिलेगा। और प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन का अगर प्रिपरेशन अच्छा करना चाहते हैं, इसमें आपको total fifty mock test series मिलेगा, जिससे आप लोग प्रैक्टिस करके काफ़ी अच्छा प्रिपरेशन आप लोग कर सकते हैं। तो ये जो आपका है देखिए, तो जिस भी ट्रेड से आप बिलोंग करते हैं, अगर आपका प्रिपरेशन को बूस्टअप करना चाहते हैं तो प्रिपरेशन तो आप कर रहे हैं, तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपका प्रिपरेशन लेवल कितना दूर तक पहुंचा है, कितना मार्क्स आपको आ रहा है। तो टेस्ट सीरीज जब तक आप प्रिपेयर नहीं करेंगे, जब तक आप लोग नहीं देंगे, तो आपको पता नहीं चलेगा। तो आप लोग भी जानते हैं कि मेरा भी सिलेक्शन हुआ था बी आर सी में, वो भी मेरा अनडिजर्व में पहला रैंक आया था, तो ऑल इंडिया नंबर वन रैंक आया था अनडिजर्व कैटेगरी में। और मेरा भी दोस्त, मैं तो अभी अपना स्टेट पर जॉब करता हूँ, अलग नौकरी मिल गया तो बी आर से मैंने छोड़ दिया, जितना भी मेरा कॉलीग है वो भी है, तो उन सभी का सपोर्ट से मैं इन टेस्ट सीरीज को तैयार किया हूँ। और इस पर काफ़ी मेहनत लगा, दो से तीन महीना इसको टाइप करने में लगा था, क्योंकि हमें पता था कि ऐसा टेस्ट सीरीज हमें बनाना है कि जो बी आर सी और एन पी सी एल के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। तो सभी अलग अलग ट्रेड का मेरा दोस्त है already B R C N N R B Kalpakkam में हो, तो सभी स्टूडेंट का सजेशन में इन टेस्ट सीरीज को तैयार किया गया है। तो अगर आप लोग सच में प्रिपरेशन को अच्छा से करना चाहते हैं तो इससे आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। और इसके लिए आपको इस वेबसाइट में आके जस्ट सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद my account section में जाना है या डैशबोर्ड सेक्शन में आ सकते हैं। अपना मेल आईडी और पासवर्ड जो आप सेट करेंगे रजिस्ट्रेशन का टाइम डाल के आपको कोर्सेज सेक्शन में क्लिक करके आ जाना है। इस पर आपको ऐड टू कार्ट करना है, व्यू कार्ट कीजिए। उसका बाद आपको जस्ट प्रोसीड करना है। उसमें आपको एड्रेस वगैरह देना पड़ेगा क्योंकि इसका पेमेंट सिस्टम में एड्रेस वगैरह देना पड़ता। उसके बाद इसका आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। तो आप देखिए बीआरसी का एग्जामिनेशन अगस्त लास्ट हफ्ता नहीं तो सितंबर का माझा माझी तक आपका हो जाएगा। और एनपीसीएल के लिए भी सेम टू सेम वही आप लोग मान लीजिए, क्योंकि इसका एक का बाद एक एक अपडेट दिया जा रहा है। फॉर्म फिलअप कितना हुआ कब बताया जाता है? तब बताया जाता है जबकि उसका एग्जामिनेशन मतलब एग्जाम डे बहुत जल्दी आपका होने वाला है, तभी आपको बताया जाता है। जैसे बीआरसी स्क्रीन्ड इन और स्क्रीन्ड आउट कैंडिडेट का लिस्ट निकालता है, तो उसका बाद ही 10 से 15 दिन का अंदर ही उसका एग्जामिनेशन डेट भी बता देता है। इसमें भी सेम टू सेम आप लोगों का होता है। तो आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो अच्छा से तैयारी करिए, क्योंकि आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा मौका है। B R C N P C L दोनों में सीट संख्या काफ़ी अच्छा है और दोनों बेहतरीन जॉब है। तो आप लोग अगर वीडियो को देखे हैं तो आप लोग जैसे जैसे मैंने आप लोगों को कहा वैसे करने का कोशिश कीजिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata bye bye.